असलामलेकुम स्टुडेंट्स वेलकम टू बायो वित अनीला क्रास नाइन का टॉपिक जो मेरी हम इस वीडियो में डिसकस करने लगे हैं वह बेसिकली कंजर्वेशन और बायो डाइवरस्टी क्यूंकि बेटा हम लोग थर चेप्टर पढ़ें बायो डाइवरस्टी का जिसम आप चेप्ट राइवरस्टी को टॉपिक डिसकस करते थे साथ करते मिसमिल्ला रखवान इर्याहीं एंडियों क्या होता है वो सेफ करना बायो डाइवरस्टी का मतलब है चाहे वो लिविंग और लिव्ट एनिमल्स है उनको बिसिकली कैसे सेफ किया जाता है अभी हम वह न तो बैसिकली बिटा हमारे पास जो बायो डैवरस्टी है इसको जादा आप लोग ने ऐसा तफसीज़ याद करने की जुरूरत नहीं है हमेशा याद रखिए मैं तो आपके जो बुक में एक्स्टा एक बॉक्स में जिसमें एक्स्टेंट और एंडेंजर स्पीशिज़ की डेफिनेशन आप बस वह टॉपिक याद करें वह दो डेफिनेशन जाद कीजिए प्लस अनिमल्स के नेम जो के जिनकों के खतरा है या दु स्पिशिज एंडेंजिर्डर क्ते है या जिसको घतार लाहा का यह नहीं चेंट प्लस को खतरा होती है को मतलब घला कि इन्गेशा मतलब होता है अशी स्पीशिच्व के घ्र हो है के वह future में क्या हो जाएंगी Extent हो जाएंगी Extent का क्या मतलब होता है कि इन में कोई डाउट नहीं होता है कि उनका जो लास इंडविजव्यूल है वो भी दुनिया से जो है वो खत्म हो चुका हुए ठीक है कि लास इडिवीजिवल बिचल के रिसक το लोगे पास आगे चल कें एक्स्टेंट हो जाना है तो आपके बूदी बॉत आहई में पाकिसान में यह फोड़े अजिय जो इसाइनियरंेGS टना कि यह इस फिझाव फिसम नहों सब्सक्राइब करें दुनिया से जमीन में डिफ्रेंट टाइम पीरिड एक आया था जिस पे बहुत सरी मुविस भी बनी है तो बेसिकली बेटा यह वह टाइम पीरिड था जब डाइनसौर्स थे और यही कहते हैं कि नेचर नहीं उनको खतम करना चाहती थी मजीद वह अपने हैंकर नहीं सर्वाइब करते थे तो यही थेरी है कि जो घरा था ऊभी गिरा था जब भी कोई ऐसी चीज गरती है और यह शोख से जब ग थर सर्फ में लिए पीछे रह गयी उनकी बोंस जो गह ऐसा बनीगी और प्रिजर्व तो जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था पैने टालोजी जो नाइट में आप देखो तो इसमें लोगों ने पढ़ा था स्टाडी फॉसल में डाइनसौर्स का बताने का यह मत्तब है कि एक्सिंट हो चुकी दुनिया से खताम हो चुकी है अब यह कुछ नाम लिखें हैं जिनको के अंडेंजर स्पीचिस हैं डिकलेर कर दिया गया बाकाइदा नेट पे जाओ तो आप अंडेंजर स्पीचिस की लिस्ट को लिस्ट भी आ जाएगी कि पाकिस्तान के कौन से ऐसे अनिमल्स हैं यह दुनिया के कौन से ऐसे अनिमल्स हैं जो है वो शाया की गई है जिसमें बताया गए कि इनको मजीद जो है इनका ना किया जाए यूज या इनको ना हंट किया जाए ना प्लांट्स है तो उनकी कटिंग की जाए क्योंकि वो एंडेंजर स्पीचीज है नासे मिसा के तो पर लाइन होगा टाइगर होगा यह पाकिस् यह सारे जो है यह यह इंडेंजर स्पीचिस डिक्लेयर हुए होए जिनको के इसमें वन इसमें रायनस ओर भी आ जाता है जिसका के एक हौन होटा है सारे वो अनिमेल्स हैं जिनकों के खत्रा लाहाग है जो के अगर इनका ना केर किया गया तो ये नियर फूचर में एक्स्टेंट हो जाएंगे दुनिया से खत्म हो जाएंगे तो बस आज की टॉपिक में आप लोग ने सिर्फ एक्स्टेंट की डेफिनिशन याद करनी है प्ल कर द ऴारी कर दो जी कि है कर लोग।